डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने पढ़ना है फंक्शन ऑफ kidney. हमने अपने पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि नेफ्रॉन क्या होते हैं और नेफ्रॉन के कितने हिस्से होते हैं। आज हमने देखना है फंक्शन ऑफ kidney के kidney का क्या काम होता है। kidney का बेसिकली जो काम होता है वो ब्लड को साफ़ करती है। ब्लड के अंदर से जितने भी वेस्ट मटेरियल होते हैं kidney उन्हें ड्रेन आउट करती है। तो अब हम इनको डिटेल से देखेंगे कि किस तरीके से जो है वो kidney अपना काम सर अंजाम देती है। अब kidney blood carries nitrogenous blood carries nitrogenous waste के ब्लड के अंदर जितना भी नाइट्रोजीनियस वेस्ट मटेरियल मौजूद होता है फ्रॉम द बॉडी, वो बॉडी के अंदर से इकट्ठा करती है टू द kidney और कहाँ पर पहुँचा देते, ब्लड कहाँ पर पहुँचा देता है kidney के अंदर। यानी blood carries nitrogenous waste, blood जो है वो नाइट्रोजीनियस वेस्ट मटेरियल पर मुश्तमिल होता है और ये तमाम बॉडी से नाइट्रोजीनियस वेस्ट लेकर कहाँ पर पहुँचता है, kidney पर पहुँचता है। इनसाइड द kidney, kidney के अंदर की तरफ blood containing nitrogenous waste, blood जो नाइट्रोजीनियस वेस्ट पर मुश्तमिल होता है रीच द ग्लोमेरुलस, वो कहाँ पर पहुँचता है, ग्लोमेरुलस में पहुँचता है। जैसे डायग्राम में आप देखें, ये आपको कैपिलरीज का जो जाल एक नज़र आ रहा है, ये आपका ये क्या कहलाता है, ये आर्टरीज से आपका जो ब्लड है वो आपके ग्लोमेरुलस में एंटर हुआ और एंटर होने के बाद आपका जो है यहाँ पर अब इसका जो है काम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ से जो वेस्ट मटेरियल हैं वो एब्जॉर्ब कर लिए जाएंगे और फिर जो ऑक्सीजन आपका जो ब्लड है जो आपका वेस्ट से पाक हो गया। अब वेस्ट कौन कौन से हैं आपके, वाटर है इसमें, इसमें साल्ट आ जाएंगे आप, और इसके अलावा इसमें जो है आपका जो अगर फालतू आपकी जितना भी यानी कि ग्लूकोज वगैरह मौजूद है वो सारी आपकी यहाँ पर जो है वो ग्लोमेरुलस में में इकट्ठी हो जाएगी। फिर इसके बाद जो है साफ़ खून वापस भेज दिया जाता है। अब इसके बाद आप आप आ जाएं कि here most of the water and the waste materials are filtered from the blood into the Bowman capsule. के बोमन कैप्सूल में जो है ये वाटर और ब्लड जो है वो फिल्टर हो जाता है। The blood after losing waste material is collected in arterioles. के जब ब्लड के अंदर से वेस्ट मटेरियल बाहर निकल जाता है तो ये आर्ट्रियोल में इकट्ठा होता चला जाता है, यानी आर्टरीज में इकट्ठा हो जाता है, which ultimately फ्रॉम रीनल आर्टरी और फिर यही आर्टरी जो है ये जो आर्टरी है वो रीनल आर्टरी का काम सर अंजाम देती है। रीनल आर्टरी का इसको नाम दे दिया जाता है। द क्लीन ब्लड अब साफ़ शुदा जो खून है is brought back into the main circulatory system अब बाकी का जो साफ़ खून है वो मेन सर्कुलेटरी सिस्टम यानी ब्लड सिस्टम में जो है वो दाखिल वापस चला जाता है सर्कुलेटरी सिस्टम में। This filtrate which move into the renal tubule of the nephron अब वो फिल्ट्रेट जो कि अब नेफ्रॉन के पास है नेफ्रॉन नेफ्रॉन के रीनल ट्यूब्यूल में मौजूद है also contain some useful substance अभी भी इसमें कुछ ऐसे सब्सटेंस मौजूद होते हैं जो कि बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं यूज़फुल होते हैं। During its passage towards the collecting duct जब ये अपनी कलेक्टिंग डक्ट की तरफ ये बढ़ रहा होता है तो आप जो हमने देखा था रीनल ट्यूब्यूल तो रीनल ट्यूब्यूल में यानी जो पिछली हमने डायग्राम देखी थी, इसमें आप आप देखें कि आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो हिस्सा आपका ये वाला इतना पोर्शन यानी ये सारा आपका ये ट्यूब्यूल आपका कहलाता है, ये प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल है, ये डिस्टल ट्यूब्यूल है आपका। तो ये जो ट्यूब्यूल है, इसमें भी कैपलरीज ब्लड कैपलरीज जो हैं वो बारीक बारीक सी मौजूद होती हैं, जो कि क्या करती हैं, अब चूँकि ब्लड जो है वो बिल्कुल साफ़ हो चुका होता है और इनको भी साफ़ ब्लड जो है वो मुयस्सर होता है तो अब जो मटेरियल आपका बॉडी के अंदर से बाहर जाना है, उसमें भी जो चीज़ें यूज़फुल हैं, वो इन इनके अंदर जो अल्लाह ताला ने रखी हुई हैं आर्टरीज़ वो इनके अंदर जो है ना क्या होता चला सॉरी जो कैपलरीज़ हैं इनके अंदर ब्लड कैपलरीज मौजूद हैं, इनके अंदर दोबारा वो री एब्जॉर्ब हो जाएगा, यानी पानी जो है वो दोबारा से री एब्जॉर्ब हो जाएगा और जो फालतू का है जिसमें अब कुछ भी नहीं रह गया वेस्ट मटेरियल है, बस अब वो गंदा है, नकारा है और उसे बॉडी से हर हाल में जो है बाहर निकल जाना चाहिए तो वो अब बॉडी से बाहर निकल जाएगा। तो यूरिन की फॉर्म में और उसमें जो है या नाइट्रोजीनियस वेस्ट होगा और बॉडी की एक्सेस जो है ना आपकी ग्लूकोज वो आपकी निकल जाएगी और इसके अलावा जो है जितना भी आपका बॉडी के अंदर जितना भी वेस्ट मटेरियल है वो सारा का सारा ड्रेन आउट हो जाएगा। फिर उसके बाद वो कहता है कि the filtrate which move into the renal tubule of the nephron also contain some useful substance during its passage toward the collecting duct. 99% of the filters containing useful substance reabsorb दोबारा से जज़ब हो जाता है into the blood in capillaries around renal tubule. Renal tubule में जो कैपिलरीज मौजूद होती हैं ड्यूरिंग ड्यूरिंग दिस रीएब्जॉर्प्शन, इस रीएब्जॉर्प्शन में मोर Waste material are absorb, बहुत सा वेस्ट मटेरियल जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है from the blood capillaries into the renal tubule filtrate. Renal tubule filtrate में now the filtrate is in the renal tubule. अब फिल्ट्रेट जो है वो रीनल ट्यूब्यूल में मौजूद होता है। इस कॉल्ड यूरिन, इसे यूरिन कहा जाता है, which move into the collecting duct, जो कि कलेक्टिंग डक्ट में जाता है, and then into the renal pelvis, और फिर ये रीनल पेल्विस में जाता है और फिर यहाँ से बॉडी से बाहर खारिज कर दिया जाता है। तो आज का जो लेक्चर था वो था फंक्शन ऑफ kidney, इसके बारे में हमने देखा। इसको आपने तीन चार दफ़ा आपने रीड करना है और इसको अच्छी तरह आपने समझना है, बस इसे आपने याद नहीं करना, इसको बहुत अच्छी तरह रीड करना है और फंक्शन ऑफ kidney को आपने समझना है कि फंक्शन ऑफ kidney में होता क्या है, kidney की बेसिक यूनिट क्या है। kidney की बेसिक यूनिट नेफ्रॉन होती है और फिर नेफ्रॉन जो है फिर उसका हमने जो है वो स्ट्रक्चर देखा था कि नेफ्रॉन में जो रीनल रीनल कार्पसल्स होते हैं और रीनल ट्यूब्यूल होते हैं, और रीनल कार्पसल के भी दो हिस्से होते हैं, एक उसका बोमैन कैप्सूल होता है जो हमने डायग्राम में भी देखा था कि इसमें हमारा एक बोमैन कैप्सूल होता है, एक ग्लोमेरुलस होता है, फिर इसके बाद हमारा दूसरा हिस्सा रीनल ट्यूब्यूल शुरू हो जाता है जिसमें हमारी प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल आ जाती है और डिस्टल ट्यूब्यूल आ जाती है। ये दो क्वाइल्ड पार्ट हैं जो दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, क्वाइल्ड फॉर्म में हैं। फिर ये इलांगेट हो जाते हैं, यू शेप शक्ल अख्तियार करते हैं जिसे लूप ऑफ हेनले हम कहते हैं। और फिर उसके बाद जो है हमने देखा था कि जो आपका ब्लड से जो आपका वेस्ट मटेरियल है होता हुआ वो रीअब्जॉर्ब दोबारा होता है इन्हीं डक्ट्स में, फिर उसके बाद वो कलेक्टिंग डक्ट में आता है, फिर यहाँ से बॉडी से बाहर खारिज कर दिया जाता है। तो आज के लिए, आज के लेसन में हमने इतना ही देखना था। इसके अलावा आपने जो अपनी आपने अपनी बुक पर जो अब आपने नोट करना है, आपने अपनी बुक पर जो चीज़ नोट करनी है वो आप देखें ज़रा कि आपने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पॉइंट ट्वेल्व है, identify and label the following diagram part A. इसमें आपका नर्व सेल आ जाएगा। अब इसमें आपने इसको लेबल, आपने ये चूँकि पढ़ा हुआ है आपने इसको लेबल भी करना है। इसमें आप यहाँ देखें कि आपके ये जो पार्ट्स हैं ये आपका क्या कहलाएगा, डेंड्राइट। सेंटर में आपका सॉरी ये वाला हिस्सा आपका सेल बॉडी कहलाएगा और ये वाला पार्ट जो है आपका न्यूक्लियस कहलाएगा। ये जो सेंटर वाला पार्ट है ये आपका क्या कहलाएगा, ये आपका न्यूक्लियस कहलाएगा। और इस पार्ट इसको आपने क्या मेंशन करना है, न्यूक्लियस आपने करना है। फिर इसके बाद आप आ जाएं, ये वाला पार्ट आपका एक्सॉन कहलाएगा और ये आपका जो हिस्सा है वो आपका क्या कहलाएगा, टर्मिनल एंड आपका कहलाएगा, टर्मिनल एंड ऑफ एक्सॉन कहलाएगा और ये हिस्सा आपका सेल बॉडी कहलाएगा। बी डायग्राम को भी आपने लेबल करना है, उसमें आपका इंटरनल स्ट्रक्चर आपका kidney का आ जाता है, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ Internal structure of kidney आप इधर लिखें उसे, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ kidney. ये आपका राइट, ये हिस्सा जो है आपका रीनल, रीनल वेन, ये आपकी जो है यहाँ पर आप नोट करें कि बल्कि यहाँ पर आप देखें ये आपकी डायग्राम जो है बनी हुई है आपकी। यहाँ पर इस पेज पर आप आएँ, यहाँ पर आप देखें ये आपका इतना हिस्सा एक रीनल वेन है, आपकी एक राइट kidney है, एक यूरिटर है और एक आपका यूरिनरी ब्लैडर है और यूरिथ्रा है। यहाँ से आप हेल्प लेकर आपने वो काम अब आपने खुद करना है और उसको आपने फिल आउट करना है। आ, ओके, अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम student, this is your general science book class 8। Please आज आपने जो काम करना है वो आपने शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं, बुक के अंदर जो मार्क करवाए हुए हैं आपको उनको आपने रिवाइज़ करना है। तो आज का होमवर्क, मतलब आपने ये याद करके ज़ुबानी और उनको अपनी रफ़ कॉपी पर आपने लिखना है। तो जो बुक के अंदर हैं, एक तो एक्सरसाइज के होते हैं ना शॉर्ट क्वेश्चन, जो आपकी बुक के अंदर मैंने शॉर्ट क्वेश्चन आपको मार्क करवाए हुए हैं ना, आज आपने वो रिवाइज़ करने हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।